ने बिलकुल देखो कंट्री के लिए जब भी मैडल जीतते हैं उसकी खुशी तो होती है लेकिन वही है कि परसनली मतलब मैडल की बात अलग है लेकिन अब टाइम है इंप्रूमेंट करने का थरो में भी और जो भी कुछ इंजरी वगारा है जो चल रही है उन पर अभी काम कर होना है और जो कम्या है उनको सुधारेंगे टीम के साथ बैठके बात करेंगे और अच्छा है टुटली अगर ओल ओवर देखे तो अपनी इंडिया की परफोर्मेंस अची रही है टोक्यू के साथ वही गोल्ड या बरॉन शिलवर उन पर कंपेर ना करें इस बार जो अथल साइन है कि ऐसे ही और ज्यादा मैडल बढ़ेंगे हमारे ने बिल्कुल देखो कंट्री के लिए जब भी मैडल जीतते हैं उसकी खुशी तो होती है लेकिन वही है कि पर्सनली मतलब मैडल की बात अलग है लेकिन अब टाइम है इंप्रूमेंट करने का थ्रो में भी और जो हैं टोक्यू के साथ वही गोल्ड या बरोंच इलवर उन पर कंपेर ना करें इस बार जो एथलीट खेलने हैं बहुत ही मन से खेलने हैं दिल से खेलने हैं और ओलो और परफोर्मेंस से ही रही है ऐसे ही चेंजिज आते हैं जरूरी नहीं है कि हर बार हमारे मैडल बढ़ते जाएं कभी ना कभी वो टकर भी देते हैं थोड़े से चूक जाते हैं लेकिन आने वाले टाइम में ये साइन है कि ऐसे ही और जादा मैडल बढ़ेंगे हमारे ने बिलकुल देखो कंट्री के लिए जब भी मैडल जीतते हैं उसकी खुशी तो होती है लेकिन वही है कि परस है उनको सुधारेंगे टीम के साथ बैठके बात करेंगे और अचारा है तुटली अगर ओलोवर देखे तो अपनी इंडिया की परफॉर्मेंस अची रही है टोक्यू के साथ वही गोल्ड या बरॉन शिलवर उन पर कंपेर ना करें इस बार जो अथलीट खेल ले हैं बहु ऐसे ही और ज्यादा मैडल बढ़ेंगे हमारे ने बिल्कुल देखो कंट्री के लिए जब भी मैडल जीतते हैं उसकी खुशी तो होती है लेकिन वही है कि पर्सनली मतलब मैडल की बात अलग है लेकिन अब टाइम है इंप्रूमेंट करने का थ्रो में भी और जो भी कुछ जो चल रही है उन पर अभी काम करना है और जो कमिया है उनको सुधारेंगे टीम के साथ बैठके बात करेंगे और अच्छा रहा है तुटली अगर ओल ओवर देखे तो अपनी इंडिया की परफोर्मेंस अच्छी रही है टोक्यू के साथ वही गोल्ड या बरोन शील वर उ तोड़े से उससे चूग जाते हैं लेकिन आने वाले टाइम में ये साइन है कि ऐसे ही और ज्यादा मैडल बढ़ देंगे हमारे